दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। कंपटीशन एग्जाम्स के प्रीवियस पेपर लेकर हम एक बार फिर उपस्थित हैं। दोस्तों ये पेपर UPPCL tg2 का है, 24 जनवरी 2019 की 1st shift का पेपर है। इसमें कंप्यूटर के कुल 50 क्वेश्चन है पार्ट फर्स्ट में, और हम उन्हीं क्वेश्चंस को डिटेल से सॉल्व करेंगे। सभी क्वेश्चंस का कारण सहित उत्तर जानेंगे हम। कंप्यूटर के टोटल 50 क्वेश्चन इस पेपर में है। सभी क्वेश्चंस को लास्ट तक आप ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को आगे फॉरवर्ड ज़रूर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। इससे पहले इलेक्ट्रीशियन के जो पेपर है उनको भी हमने सोल्व करके अपलोड कर दिया है। प्लेलिस्ट में आपको वो सभी वीडियो भी मिलेंगे, उनको भी आप ज़रूर देखें। चलिए दोस्तों क्वेश्चनों से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है कि यदि के का ASCII code जो है इस प्रकार हो तो एल का ASCII code क्या होगा। दोस्तों सबसे पहले तो हम कोडिंग प्रणाली पर बात करेंगे। देखो कोडिंग प्रणाली होती है तीन तरह की। अभी वर्तमान में जो कोडिंग प्रणाली चल रही है उस कोडिंग प्रणाली का नाम है EBCDIC। इससे पहले जो बीच में था वो है ASCII, और सबसे पुरानी पद्धति जो है वो है BCD। तो हम तीनों के बारे में ही बात करते हैं। सबसे पुरानी और पहली पद्धति थी जिसका नाम है BCD और उसको बोलते हैं बाइनरी कोडेड डेसिमल। अभी जो, अ, सेकंड जो बीच में मॉडिफिकेशन आया वो है ASCII का। इसका पूरा नाम होता है American standard code for information interchange, और अभी चल रहा है EBCDIC यानी information code for extended bit coded decimal, extended bit coded decimal. तो अभी ये दो पद्धतियां अपने सामने आती है। अब इनमें क्या होता है कि 0 से लेकर 9 तक, ए से लेकर जेड तक, अपर केस लोअर केस, ध्यान से समझिएगा, बड़ी ABCD छोटी ABCD यानी कैपिटल में और स्मॉल लेटर में अलग-अलग इनके कोड हमें दिए हुए हैं। बस वही कोड हमें याद रखने हैं। और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि हमें के का सुझाव दे दिया। तो देखो है क्या कि के के जस्ट बाद में एल आता है, इसलिए स्टार्टिंग वाले 4 कोड तो सेम रहते हैं और लास्ट वाला कोड जो है वो बदल करके आगे वाली संख्या हो जाती है। देखो आपको बाइनरी की इन संख्याओं के बारे में भी थोड़ा ध्यान रखना होगा कि 0 के बाद 1 आता है, वन के बाद में टेन, फिर इलेवन, फिर हंड्रेड, फिर एक सौ एक। इस तरह से आपको कुछ संख्याएँ क्या है कि याद रखना ज़रूरी होगा। जब इस तरह की संख्याएँ याद होगी तो आप आगे का एक्सप्लेन कर सकते हैं। यानी के के बाद में एल आता है तो हमें दस ग्यारह के बाद में नेक्स्ट संख्या जो आएगी वो एक्सप्लेन करनी थी, तो दस ग्यारह के बाद में ग्यारह सौ ही आता है। पहले फर्स्ट जो फोर है वो तो सेम रहेंगे, जबकि आगे वाला एक लेटर आगे कर देंगे। इसी तरह से देखो, इस के से पहले कौन आता है? जे। यदि जे का हमसे पूछ लिया जाता तो दस ग्यारह से पहले का करते, और दस ग्यारह से पहले का कौन है? दस दस। भाई दस ग्यारह से पहले कौन आता है? दस दस आता है। अगर हम बाइनरी कोडेड के अकॉर्डिंग चलें तो फिर वो कर देते, यानी जीरो वन जीरो जीरो और उसके बाद में वन जीरो वन जीरो। ये अगर जे के बारे में पूछा होता तब भी हम कर सकते थे। इसका पूरा एक पेज होता है, आप कहीं पर नोट करें और याद करें। इजी बहुत है, लेकिन आपको टाइम देना पड़ेगा और याद करना होगा। अब ये आ गया सेकंड क्वेश्चन जिसकी हम बात कर रहे थे। ये है कि बीसीडी नोटेशन का उपयोग करके हुए बेस शब्द का बाइनरी निरूपण क्या है। अब इन सब का क्या है कि बाइनरी कोडेड डेसिमल प्रणाली जो है उन सब में कैपिटल बी ए एस और सी इन सब का एक मतलब होता है और वही हमें एज it is एक साथ लिखना होता है और अलग से कुछ नहीं है। अब अगर वो नंबर प्रणाली आपको याद है तो आप इसका उत्तर कर पाएंगे। तो उत्तर होगा इसका बी, यानी बी ए एस ई इन सब की कोडिंग है और वो हमने एक साथ लिख दी। तो इन दोनों की आपको टेबल याद होनी चाहिए, तभी आप कर पाएंगे इस तरह के क्वेश्चन का आंसर। हालांकि इसमें हमें कोई हिंट नहीं दी, जबकि क्वेश्चन फर्स्ट में एक हिंट दी थी तो वो थोड़ा सा इजी हो गया था। थर्ड क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में जब भी कोई नई वर्कशीट हम ओपन करते हैं तो सेल डिफ़ॉल्ट रूप से सक्रिय होता है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखें कि ये जो सबसे छोटी पंक्ति होती है, कट ऑफ होता है रो एंड कॉलम का, एक्सेल में उसे हम सेल बोलते हैं। जिस सेल में हम कुछ लिख रहे होते हैं उसको एक्टिव सेल बोलते हैं और इसका हमें एड्रेस बार या नेम बॉक्स में पता भी लग जाता है। सेल का एड्रेस हमेशा ध्यान रखें अल्फ़ाबेट से शुरू होगा, न्यूमेरिकल पर ख़त्म होता है, यानी ए वन ही सेल का एड्रेस है। इसी तरह से ए टू ए थ्री कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये ध्यान रखें कि वन ए सेल का एड्रेस कभी नहीं होगा। अच्छा क्वेश्चन है, ये भी पेपर में आ जाता है कि निम्न में से सेल का वैलिड एड्रेस कौन सा है या कौन सा वैलिड एड्रेस नहीं है। तो अभी अपने को ऑप्शन में जितने भी दिखाए गए हैं ना, ये सब के सब वैलिड एड्रेस है, ठीक है। अब सवाल ये पूछ रहे हैं कि ऑटोमेटिक सक्रिय सेल, तो हमेशा ध्यान रखिएगा फर्स्ट होता है ए वन, यानी कि ए वन में वो अपने आप ही कर्सर अपना होगा। हम नई वर्कशीट लेकर के अगर कुछ भी टाइप करना शुरू करते हैं तो ये किस में लिखा जाएगा, ए वन में ही लिखा जाएगा।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, ईमेल के संदर्भ में आई मैप का अर्थ क्या है? सबसे पहले तो ध्यान रखें, ये इंटरनेट के प्रोटोकॉल होते हैं और वर्तमान में दो तरह के प्रोटोकॉल हम सबसे अधिक काम में लेते हैं। एक तो है आई मैप और दूसरा है पी ओ पी थ्री, जिसका पूरा नाम होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। और ये जो आई मैप है इसका पूरा नाम होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। यानी है तो प्रोटोकॉल, ये ज़रूर आप ध्यान रखें, और इंटरनेट को एक्सेस करने का है। दो तरह के होते हैं, एक है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, दूसरा है internet message access protocol. Next अपना क्वेश्चन कि निम्न में से कंप्यूटर नेटवर्क का लाभ कौन सा नहीं है? देखो, कंप्यूटर का लाभ साइबर सिक्योरिटी जो है ना, ये नहीं है। साइबर थ्रेट यानी क्राइम जिसको अपन कह सकते हैं, ऑनलाइन ठगी जिसको अपन कहते हैं, खतरे जो कहते हैं ना सिक्योरिटी के बारे में, ये कंप्यूटर का लाभ नहीं है। कंप्यूटर की ये एक तरह से हानि है, ये समझ लीजिए। जैसे हैक हो गया, वायरस आ गया, ट्रोजन हॉर्स हो गया, मालवेयर, स्पाईवेयर, कुछ भी हो सकते हैं, ये कंप्यूटर का लाभ नहीं है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विकल्प इन दोनों कथनों की सत्यता का सही वर्णन करता है? यानी दो स्टेटमेंट दिए हैं, ये पूछा गया स्टेटमेंट गलत है कि सही। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि किसी भी एम एस वर्ड में जो टेबल हम डालते हैं उसमें विषम संख्या में कभी रो एंड कॉलम नहीं हो सकते। और दूसरा करें कि किसी वर्ड में कॉलम की न्यूनतम संख्या दो है। तो दोस्तों दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। रो एंड कॉलम की हमेशा संख्या कितनी भी हो सकती है, ये ध्यान रखें। सम विषम से कोई फर्क नहीं पड़ता, एक ले सकते हो आप, दो ले सकते हो, तीन ले सकते हो, चार ले सकते हो। तो ना तो न्यूनतम संख्या डिसाइड है और ना ही सम विषम डिसाइड है, इसलिए दोनों स्टेटमेंट गलत है। कितनी भी हो सकती है, एक ही लाइन में दोनों उत्तर खत्म हो रहे हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, विंडो सिस्टम की बूटिंग प्रक्रिया के बाद दिखाई देने वाली सबसे पहली स्क्रीन को क्या कहते हैं? दोस्तों सबसे पहले तो ये ध्यान रखें कि बूटिंग क्या होता है, ये क्वेश्चन भी पेपर में आ जाता है। बूटिंग होता है कंप्यूटर को स्टार्ट करना। दो तरह की होती है, कोल्ड बूटिंग, वार्म बूटिंग। जब हम कंप्यूटर में पावरलेस पोजीशन से फिर से स्टार्ट करते हैं, यानी शट डाउन करने के बाद हम चालू करते हैं, तो इसमें उसका पूरा BIOS, basic input output system refresh होता है और ये कहलाती है कोल्ड बूटिंग। इसी तरह से दूसरी होती है वार्म बूटिंग, और वार्म बूटिंग को दूसरी भाषा में रीस्टार्ट बोलते हैं। तो इसमें अपने सवाल पूछा गया है कि बूटिंग के बाद जो स्क्रीन दिखाई देती है, तो विंडो पर जो दिखाई देती है उस सिस्टम को हम डेस्कटॉप बोलते हैं। और डेस्कटॉप पर जो छोटे-छोटे फोल्डर्स या फाइल दिखाई देती है उनको आइकन्स कहते हैं, और उनकी जो पीछे की जो सिस्टम हमें दिखाई देता है उसको बैकग्राउंड बोलते हैं। सबसे नीचे नीचे जो होती है उसको टास्क बार बोलते हैं। और जब कोई फाइल या एम एस वर्ड हम ओपन करते हैं तो उसमें टास्क बार के ठीक ऊपर स्टेटस बार होती है।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? गलत स्टेटमेंट पूछा है। सबसे पहले कह रहे हैं कि एम एस पावर पॉइंट 2016 में स्लाइड शॉर्टर विकल्प को यानी ऑप्शन को रिव्यू टैब के तहत रखा गया है, गलत है। स्लाइड शॉर्टर जो है ये एनिमेशन वाली टैब में है, रिव्यू टैब में नहीं है। दूसरा कह रहा है कि एम एस पावर पॉइंट 2016 में अपनी प्रेजेंटेशन में यदि हमें म्यूजिक जोड़ना है तो हमें इंसर्ट टैब में जाना होगा, फिर मीडिया ग्रुप में जाना होगा और फिर ऑडियो पर क्लिक करना है, तो ये सही है। स्टेटमेंट वन गलत है, सेकंड सही है। तो गलत कथन पूछा था इसलिए केवल वन गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में हम किसी डॉक्यूमेंट में पैराग्राफ के किसी चिन्ह को देखने के लिए किस बटन पर क्लिक करेंगे? शो और हाइड का ऑप्शन आता है, जहाँ से हमें उस डॉक्यूमेंट में किसी भी पैराग्राफ के चिन्ह दिखाई दे जाते हैं। शो और हाइड, शो करेंगे दिखाई देगा, हाइड करेंगे तो छिप जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित नहीं हो सकता? देखिए विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम, ये ध्यान रखें कि किसी कंपनी का लाइसेंस ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये ओपन सोर्स नेटवर्क नहीं है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। विंडो जो है ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का है तो ओपन सोर्स नहीं है। G U I graphical user interface को सपोर्ट करता है, बिल्कुल सही है। विंडो पोर्टेबल भी है, पोर्टेबल मतलब हमने सी डी डी वी डी में कहीं भी अपन ने डाल लिया उसको कर लेते हैं कॉपी। और आजकल विंडो जो है वो मल्टीटास्किंग भी आ रहे हैं। मल्टीटास्किंग का मतलब है एक ही समय में एक साथ कई सारी टास्क ओपन कर लेना, कई सारे एप्लीकेशन ओपन कर लेना। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में फॉर्मूला बार के बाईं ओर एक चिन्ह दिखाई देता है जो किसे संकेत करता है? देखिए ये जो साइन होता है ये संकेत करता है एंटर को, कि आप यहाँ पर फॉर्मूला एंटर कीजिए। ये फॉर्मूले में ऑटोमेटिक इस तरह का एक निशान हमें दिखाई देता है। सभी फॉर्मूले जो है वो बराबर के निशान से शुरू होते हैं, ये भी आप ध्यान रखें। बिना बराबर के निशान के फॉर्मूला एक्सेप्ट नहीं होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि मोहन अपने जन्मदिन की पार्टी में लोगों को इनविटेशन देने के लिए एक इनविटेशन लेटर तैयार करना चाहता है। इनविटेशन लेटर तैयार करने के लिए सबसे उपयुक्त एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा है? तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ही होगा। ठीक है, नोटपैड तो आजकल कोई यूज करता नहीं है और ये वैसे भी एक सिंगल नोट रखने के काम आता है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है ये स्प्रेडशीट तैयार करने के काम आता है, यानी अगर मोहन अपनी पार्टी में खर्चे की गणना करता तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का उपयोग करता। अगर मोहन अपने पार्टी की वीडियो लोगों को दिखाना चाहता है, वीडियो तैयार करता है तो वो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट होता। एम एस एक्सेस जो है ये मैनेजमेंट करने के लिए होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आ गया कि डेटा रिप्रेजेंटेशन के संदर्भ में ए एस सी आई का मतलब क्या है? तो ये तो हम स्टार्टिंग में ही बात कर चुके हैं, American standard code for information interchange पूरा नाम होता है। दूसरा था B C D, binary coded decimal. तीसरा था E B C D I C, extended bit coded decimal interchanging code के नाम से उनको जानते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? ध्यान से समझिएगा, गलत स्टेटमेंट की पहचान करनी है। इंटरनेट छोटे-छोटे नेटवर्कों का एक ग्लोबल नेटवर्क है, बिल्कुल सही बात है। इंटरनेट दूर के स्थानों में स्थित दो कंप्यूटरों के बीच में फाइल ट्रांसफ़र करने की सुविधा देता है, ये भी सही है। मतलब दोनों ही कथन गलत नहीं है। हमें गलत कथन की पहचान करनी थी, दोनों में से कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिफ़ॉल्ट रूप से माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 की फाइल का एक्सटेंशन नाम क्या होता है? सबसे पहले तो ये ध्यान रखें, एक फाइल के दो नाम होते हैं, फाइल का नाम और एक्सटेंशन नेम। एक्सटेंशन नेम वो पर्टिकुलर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर अपने आप लेता है और वो डॉट से शुरू होता है, ध्यान रखें, जैसे डॉट पी पी टी एक्स। इसी तरह से एक्सेल की फाइलें होती हैं तो dot X L S X से होती है, और एम एस वर्ड की फाइल है तो dot D O C X होती है। वर्ड में बनी फाइल डॉक्यूमेंट कहलाती है और इसका एक्सटेंशन नाम dot D O C X. Excel में बनी फाइल को वर्कबुक बोलते हैं और वो एक्स एल एस एक्स से होती है, पी पी टी एक्स होता है। जैसे डॉट पी डी एफ है फाइल का नाम, डॉट एम पी थ्री है, यानी फाइल के एक्सटेंशन नाम से ही फाइल के प्रकार का पता भी लगता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है A S C I seven एक सेवन पर बिट कोड है और ये विशिष्ट रूप से अधिकतम वर्णों अंकों का निरूपित कर सकता है। देखो बिट कोड होते हैं ना, ये अलग-अलग तरह के होते हैं, वन से लेकर के अनेक तक ये चलता है, ठीक है ना। तो ये जो अपना सेवन वाला है ये 128 का है। अगर आठ का जैसे आ जाए ना तो वो होता है दो सौ छप्पन तक। इसी तरह से सिक्स में जैसे है तो वो होता है चौंसठ तक। तो ये क्या अलग-अलग तरह के होते हैं, ठीक है। इनको अगर याद रखें तो ये आठ के गुणक में होते हैं और नेक्स्ट अगले से मल्टीप्लाई होते जाते हैं, जैसे छः का चौंसठ, फिर सात का, फिर आठ का, ऐसे ही नेक्स्ट को भी हम कर सकते हैं कैलकुलेशन के लिए। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक संसाधक प्रबंधक के रूप में कार्य करता है, उपयोगकर्ता और हार्डवेयर के बीच इंटरफेस। देखो यूजर और हार्डवेयर के बीच में इंटरफेस देने का काम ऑपरेटिंग सिस्टम का है। हम एक कंप्यूटर के हार्डवेयर यानी मॉनिटर, कीबोर्ड, स्पीकर, इन सब का उपयोग तभी कर पाएंगे जब कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम बिल्कुल सही हो। भाई उसकी विंडो ही अगर उड़ गई हो तो हम कैसे काम करते।
नेक्स्ट क्वेश्चन, गलत स्टेटमेंट की पहचान करनी है कि निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है। सवाल है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसी टेबल के सभी सेल की पृष्ठभूमि रंग समान होनी चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं है भाई। टेबल में हम जो सेल होते हैं उनको अलग-अलग रंग भी डाल सकते हैं। पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया। दूसरा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एक टेबल के अंदर दूसरी टेबल डाल सकते हैं, तो ये सही है। कितनी टेबल डाल दो, टेबल के अंदर टेबल भी बना सकते हैं ना, प्रकार अगर आज ज़्यादा प्रकार दर्शाने हो तो। फर्स्ट स्टेटमेंट इसका गलत हो गया। सेकंड है कि बिना किसी थकान और त्रुटि के लगातार काम करना कंप्यूटर की एक विशेषता है, ठीक है, डिलीजेंस बोलते हैं इसको, उद्यमशीलता के नाम से जानेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में कौन सा एक वैध फंक्शन नहीं है। देखिए सारे फंक्शन आपको याद करने पड़ेंगे, ऐसे तो आप याद कर नहीं सकते और गलत भी होगा उत्तर आपका। आपको इन थोड़े से कामों के लिए प्रैक्टिकल करना होगा, वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट को प्रैक्टिकली समझना होगा, तभी इनको आप याद रख पाओगे, ठीक है। सम माइनस नाम से कोई वैध फॉर्मूला नहीं है, सम इफ है, सम है, सम प्रोडक्ट है, ये सारी चीज़ें हैं। सम इफ का मतलब होता है कि यदि ऐसा ऐसा हो तो फिर आप इनको जोड़ कर दीजिए। सम होता है सभी को जोड़ करने का फॉर्मूला, सम जो होता है ये होता है जोड़ करने का फॉर्मूला, हम अलग-अलग तरीके से भी इनको जोड़ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज पर एक दूसरे से वो कैसे जुड़े रहते हैं। डब्ल्यू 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 पर जो पेज होते हैं उनको वेब पेज के नाम से जानते हैं और एक दूसरे से वो हाइपरलिंक के माध्यम से जुड़ते हैं। एम एस वर्ड में इसकी shortcut key कंट्रोल प्लस के होती है, कंट्रोल प्लस के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह तकनीक जिसके द्वारा डेटा को कूट रूप में परिवर्तित किया जाता है और जिससे अनाधिकृत व्यक्ति द्वारा इसे आसानी से समझा नहीं जा सकता है, इनक्रिप्ट सिस्टम बोलते हैं भाई इसको। जैसे अपने इंटरनेट बैंकिंग है तो वो 128 बिट इनक्रिप्ट होती है, यानी लगभग 10-20 सेकंड तक हम उसमें कोई काम नहीं करते हैं तो वो ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाता है। हम डबल क्लिक करते हैं तो वो ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाता है। सेंसिटिव पार्ट्स बोलते हैं और इनक्रिप्ट सिस्टम होता है। जैसे व्हाट्सएप है तो उसमें भी एंड टू एंड इंक्रिप्शन होता है, हमारा मैसेज है तो वो किसी थर्ड पर्सन को शो नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में एक स्लाइड का चयन करने के दौरान control plus D duplicate copy होता है भाई। Control plus D duplicate slide बनाने की shortcut key होती है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन, एनिएक और एडीवीएसी ये फर्स्ट पीढ़ी के कंप्यूटर थे, एडीएक और एनवेक, और इनका भी आप पूरा नाम हो सके तो याद रखें, पेपर में आ जाता है। एनिएक का पूरा नाम था electronic numerical integrated and computer. सबसे पहले कहते हैं कि गणना करने के लिए एनिएक ही तैयार हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीपीयू द्वारा निष्पादित यानी प्रोसेस किया हुआ प्रोग्राम और डेटा को स्टोर कौन रखता है। सीपीयू वाले सिस्टम को प्राइमरी मेमोरी रखती है, जिसके दो भाग होते हैं, रैम और रोम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है? देखो, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर आधारित सिस्टम है विंडो, ठीक है। एक था C L I command line interface और एक होता है graphical user interface. Operating system दो तरह के हैं, कमांड लाइन इंटरफेस और ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो विंडो जो है ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में आता है, जबकि डोस कमांड लाइन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्लाइड शो में स्लाइड बदलने का तरीका कहाँ मिलेगा हमें? स्लाइड ट्रांजिशन बोलते हैं उनको। ट्रांजिस्टर है कि जब स्लाइड एंटर होगी एक स्लाइड के बाद नेक्स्ट है तो वो किस इफेक्ट के साथ होगी। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन, निम्न कथनों की सत्यता का सबसे अच्छा विकल्प कौन सा है? वायरस, ट्रोजन और की लॉगर यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है? नहीं भाई, गलत बात। ये वायरस, ट्रोजन और की लॉगर यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में नहीं आते, ये मालवेयर की श्रेणी में आते हैं। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में आता है एंटीवायरस, जो इनसे बचाव करेगा। और नेक्स्ट है कि विंडो और लाइनक्स सिस्टम सॉफ्टवेयर के उदाहरण है, तो ये स्टेटमेंट सही है, यानी फर्स्ट वाला गलत है, सेकंड वाला सही है। वायरस, ट्रोजन और की लॉगर है मालवेयर के प्रकार है, एंटीवायरस यूटिलिटी में आता है, विंडो और लिनक्स सिस्टम सॉफ्टवेयर के प्रकार है, ये बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से एक समय में कई यूजर को सपोर्ट कौन कर सकता है? ये मिनी कंप्यूटर है भाई, डिजिटल कंप्यूटर के प्रकार है, मिनी, माइक्रो, सुपर, सारे याद रखना, तो मिनी कंप्यूटर आएगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, किस फाइल को आमतौर पर ईमेल पर अटैचमेंट के रूप में नहीं भेजा जा सकता? डॉट ई एक्स ई या dot B I N. Dot E X E जो होता है एक्सटेंशन फाइल होती है और ये एक तरह से प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर होता है। जैसे कंप्यूटर में हम किसी प्रोग्राम को इंस्टॉल करते हैं तो डॉट ई एक्स ई के नाम से ही वो होता है। बाकी हम फाइल ईमेल के साथ भेज सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिए गए विकल्पों में से विषम कौन है? देखो, फायरफॉक्स, इंटरनेट एक्सप्लोरर और क्रोम, ये तीनों वेब ब्राउज़र के प्रकार है, जबकि बिंग सर्च इंजन का प्रकार है। कीबोर्ड में फंक्शन की कितनी होती है? बारह होती है, एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक होती है, डायरेक्ट किसी फंक्शन को स्टार्ट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडो टेन में फाइल मैनेजमेंट एप्लीकेशन जो है, तो फाइल प्रबंधक जो था उसको फाइल एक्सप्लोरर कर दिया है, जिनका उपयोग विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा फाइल और फोल्डर को ब्राउज करने के लिए करते हैं। मोबाइल में भी आपने देखा होगा फाइल मैनेजर नाम से ऑप्शन आता है, मोबाइल में तो आजकल भी फाइल मैनेजर ही आता है। और विंडो टेन में आपको फाइल एक्सप्लोरर के नाम से मिलता है और यहाँ से हम किसी भी फाइल या फोटो को डायरेक्ट शेयर भी कर सकते हैं, सेंड भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट की किसी सेल में मान दर्ज करते समय उस एंट्री को रद्द करने के लिए जो हमने एंटर किया था, हम चाहते हैं कि नहीं नहीं इसको एंटर नहीं करना, तो एस्केप की दबा दीजिए, बैक हो जाएगा। एस्केप की बोलते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिसंबर 2018 तक माइक्रोसॉफ्ट विंडो का सबसे हाल ही का संस्करण विंडो 10 ही है, नया वर्जन तो 2015 में जारी हुआ है, इनको तो आप ही याद रखेंगे, छोटी बातें हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में शीर्षक बार एप्लीकेशन विंडो के कहाँ होती है? देखो टाइटल बार, टाइटल बार सबसे ऊपर होती है एक्सेल में, वर्ड में, पावर पॉइंट में, तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में। और बाय डिफ़ॉल्ट टाइटल जो आएगा वो आएगा बुक वन के नाम से। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में बनी फाइल वर्कबुक कहलाती है, उसमें उपयोग होने वाली फाइल या पेज जो होते हैं उनको हम वर्कशीट बोलते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट नाम आएगा बुक वन, एक्सटेंशन हो, नाम होता है dot X L S X और टाइटल बार सबसे ऊपर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में निम्न फंक्शन का परिणाम क्या होगा? देखो फंक्शन काउंट ना, काउंट का मतलब होता है इसमें लिखी गई संख्याओं को काउंट करना, ठीक है। तो ये आंसर थोड़ा सा हमें गलत लग रहा है, मैं इससे सहमत नहीं हूँ। काउंट का मतलब होता है कि वो उसमें फॉर्मूले में आपके संख्याएं कितनी थी उन सबको काउंट करता है। तो one two three four five, तो ये फाइव शो करना चाहिए था यहाँ पर। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक नेटवर्क कार्ड है जो किसी कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल है और नेटवर्क से कनेक्ट करने में सक्षम बनाता है? लैन, लोकल एरिया नेटवर्क, यानी नेटवर्क कार्ड अपन से पूछा है तो लैन यानी लोकल एरिया, मेट्रोपॉलिटन एरिया और वाइड एरिया नेटवर्क, यही होते हैं तीन, इन्हीं को याद रखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसी भी एक शब्द को अगर सिलेक्शन करना है उस पर डबल क्लिक कर दो, हो जाएगा। सात तरीके होते हैं सिलेक्शन करने के, आप कैसे भी कर सकते हो। एक ही वर्ड को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उस पर डबल क्लिक कर दीजिए, वो वहाँ से भी सेलेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा लाइनक्स का मुख्य घटक है? लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का एक प्रकार है और ये सिस्टम सॉफ्टवेयर की श्रेणी में आता है और इसका सबसे जो मेन कंपोनेंट है वो होता है कर्नेल। जैसे सेल है तो ये अपने यूनिक्स का होता है सेल। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प कथ्यता की सत्यता की, कथनों की सत्यता का सबसे अच्छा वर्णन करता है? विंडो टास्क बार आमतौर पर स्क्रीन के नीचे एक क्षैतिज पट्टी के रूप में दिखाई देती है, बिल्कुल सही है। टास्क बार सबसे नीचे होती है यहाँ पर, और हमने क्या क्या ओपन कर रखा है उसके बारे में दिखाता है। जैसे हमने एम एस वर्ड खोल रखा है तो ऐसे डब्ल्यू लिखा हुआ होगा और एक पेज दिखाएगा। गूगल क्रोम खोल रखा है तो यहाँ गूगल क्रोम का ऑप्शन भी आएगा। और विंडो टेन में टास्क बार में एक सर्च बॉक्स होता है जिसका उपयोग करके कंप्यूटर और वेब पेज दोनों को ब्राउज भी कर सकते हैं। तो दोनों कथन इसके सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है। देखो दोस्तों विंडो टेन से काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप विंडो टेन को ही अच्छे से पढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फंक्शन काउंट और खाली छोड़ दिया अपन ने तो ये क्या करेगा? ठीक है, तो ये काउंट करेगा, अपन ने खाली लिखा है ना, तो ये एक सेल में संख्याओं को गिनता है जो खाली नहीं है। मतलब लगातार जो संख्याएं हमें काउंट करनी होती है उनके लिए फॉर्मूला अपनाई करेंगे अपन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में पैराग्राफ कमांड समूह का उपयोग करके निम्न में से कौन सा कार्य नहीं कर सकते? देखो पैराग्राफ जो है ना, उनमें कौन कौन से ऑप्शन आते हैं वो देखो। सबसे पहला इंडेंट बनाना। इंडेंट होती है लेफ्ट और राइट में मार्जिन के बाद और मार्जिन रखना और लाइन के बीच में स्पेसिंग, यानी इन दोनों ऊपर नीचे लाइन के बीच में स्पेस कितना रखना है। बुलेट सूची बनाना, बुलेट या नंबर डालना क्या होता है? बुलेट होता है किसी लाइन के स्टार्टिंग में, किसी पैराग्राफ के स्टार्टिंग में विशेष प्रकार के चिन्ह, जैसे उंगली का निशान बना दिया, स्टार का निशान हो गया, ये बुलेट कहलाते हैं। उनमें नंबरिंग डालना, तो ये सारे काम हम कर सकते हैं, लेकिन फॉन्ट और फॉन्ट स्टाइल पैराग्राफ में नहीं मिलेगा, ये हमें फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में ही मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में नेम बॉक्स में जो सेल का एड्रेस होता है वो हमेशा किसका है? तो मैं बात पहले ही कर चुका हूँ, हमेशा एक्टिव सेल के बारे में बताता है, सक्रिय सेल के बारे में बताता है कि हम जिसमें काम कर रहे हैं वो सेल कहाँ पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दो डॉक्यूमेंट में सभी अक्षरों को अपर केस के अक्षरों में बदलने के लिए किसका उपयोग करें? अपर केस में करना है तो कंट्रोल प्लस ए करेंगे, सभी सेलेक्ट हो जाएंगे सबसे पहले, फिर फॉन्ट मेन्यू में जाएंगे और वहाँ पर चेंज केस में जाकर के अपर केस पर क्लिक कर देंगे। कंट्रोल प्लस ए से सब के सब सेलेक्ट हो गए, फॉन्ट मेन्यू में जाएंगे, चेंज केस पर क्लिक करेंगे और अपर केस पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि वर्ल्ड वाइड पेज के प्रत्येक पेज में यूआरएल होता है जिसका पूरा नाम यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। ये पांच पार्ट से मिलकर बनता है। प्रोटोकॉल जो एच टी टी पी एस से शुरू होता है, sub domain, top level domain, domain name और उसके बाद में फाइल का नाम या फाइल का पाथ। नेक्स्ट है कि गूगल सर्च कंपनी जो है उसकी स्थापना यूएस में हुई थी और लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन नाम के साइंटिस्ट थे जिन्होंने किया था। और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में के हमने ये एक फंक्शन डाला है तो इसका क्या परिणाम होना चाहिए? देखो सम लिख करके हमने सीधा सीधा लिख दिया तो ये जो आता है ये इस तरह से तब आता है जब फॉर्मूला गलत हो, और ये फॉर्मूला बिल्कुल गलत है। सम के फॉर्मूले होते हैं तीन तरह से। हमें जॉइंट जोड़ करना है सम का मतलब, तो हमें क्या लिखना होगा, जैसे ए वन से लेकर ए थ्री तक जोड़ना है तो ये फॉर्मूला होगा एक तो, और ये तब अपनाई करते हैं जब हमें ए वन से लेकर ए थ्री तक लगातार जोड़ना हो, वो ए वन को भी, ए टू को भी, ए थ्री को भी। अब अगर हमें अलग अलग वैल्यू जोड़नी होती तो सम लिखते, बराबर का निशान लगाते, ब्रैकेट शुरू होता, फिर A one comma A three, हमें मान लीजिए दो ही जोड़ना है, ए टू को नहीं जोड़ना, तो ये फॉर्मूला है। तीसरा तरीका होता है कि इनके बीच में प्लस का निशान लगा दो, लेकिन ये कोई तरीका नहीं है, यानी इलवेडिंग फॉर्मूला है ये, एक तरह से गलत फंक्शन डाल दिया हमने।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, निम्न में से किसे बेच ऑपरेटिंग सिस्टम को समर्पित नहीं किया जा सकता? कम टर्न अराउंड समय, ये टाइमिंग जो है ये बेच ऑपरेटिंग सिस्टम में नहीं है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन, दिए गए विकल्प में से विषम को ज्ञात कीजिए। फिर अलग क्या है वे पूछा है। देखो, विंडो, यूनिक्स और लाइनक्स ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, सिस्टम सॉफ्टवेयर के प्रकार है, जबकि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ये ऑफिस सूट के नाम से जानी जाती है, जिनमें काफ़ी सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, जैसे Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, बहुत सारे यहाँ अपने को ऑप्शन मिलते हैं। तो बस दोस्तों, इस पेपर के ये थे पचास क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ कि अच्छे से समझ में आए हैं। यदि पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, दोस्तों को फॉरवर्ड कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।